लहादा जम्मु कश्मीर में जब वहां केंद शास्वी स्परदेश होगा और वहांकी लेजिसलेशन होगी यानि दिल्ली का रेपलिका होगा तो दिल्ली में जैसे सारी जमीन और सारी पुलिस ग्रह मंत्राले के अंडर में आती है इसी तरह जम्मू कश्मीर की चप्पे चप्पे की जमीन पहली बार भारत सरकार की होगी इसी यूनिन टेरिट्री के कारण जिस पुलिस में एंटी इंडिया लोगों को रिकूरूट किया जाता था आतंकवादियों को छोड़ने उनको शेड़ो दे करके निकालने वाली पुलिस थी वो पुलिस भी ग्रह मंत्राले के अंडर आएगी संकट दूसरा है ग्रह मंत्राले किसके अंडर में है ये भी टेंशन का काम है लहाज़ा जम्मू कश्मीर को ये कताई मत कहिएगा आप कि हमारा अभिन्नंग है क्योंकि कभी मैंने आपके मूँ से नहीं सुना कि बिहार भारत का अभिन्नंग है आपको अगर कहना है तो मैंने कहा दें कि कुछ चीज़ें अपनी तरफ से कहनी नहीं हैं आपको सिर्फ इतनी बात कहनी है 24 फरवरी 1994 को भारत की सम्ट पार्लिमेंट के अंदर कॉंग्रेस की सरकार थी कॉंग्रेस के प्रदान मंत्री थे पी वी नर से मराओ एक प्रस्ताओ पारित हुआ सिर्फ उस प्रस्ताओ का हवाला देंगे तो लोग कहेंगे आप किसी इस पार्टी उस पार्टी के नहीं है आप देश के लोग हैं सच बात बता रहे हैं बागी जिसको जो करना करें 24 फरवरी 1994 को एक प्रस्ताव पारित हुआ भारत की संसद में और सर्वसमती से हुआ उस प्रस्ताव में नरसिम्मा राउ ने सिर्फ इतना ही कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कश्मीर एक समस्या है अब नरसिम्मा राउ भी बड़े खिला लगी थे क्योंकि वो कहते थे अटल जी मेरे गुरू है तो आप सोचिए कि नरसिम्मा राउ ने प्रस्ताव में ये लाइन पेश की अटल जी तो काफी लंबा पाउस लेते थे उन्होंने सिर्फ अपना मुँ बंद किया तो जितने खड़े हुए थे ना उन सब को लगा नरसिम्मा राउ ने तो हमारे दिल की बात कह दी तो मुस्लिम लीग के लोगों ने भी ताली बजाई लेकिन नरसिम्मा राउ ने अपने पॉस के बात कहा कि सिर्फ इतना ही विवाद है कि जिस जम्मू कश्मीर के हिस्से पे पाकिस्तान ने कबज़ा कर लिया है वो वापस लेना है तो आदे लोगों के मू लटक गया है वो प्रस्ताव पारित हुआ भारत की संसद में लेकिन इस घटना का जिकर और आज की घटना का जिकर में क्यों कर रहा हूँ उसके बारे में मेरा एक अपना एनलिसिस है ये प्रस्ताओ पास हुआ तो देश को भी पता नहीं है देश तो भूल गया लेकिन संसद भी भूल गई और पाकिस्तान ने इस प्रस्ताओ के पारित होने के बाद कोई बयान नहीं दिया देश में कहीं इंटॉलरेंस पैदा नहीं हुई सब कुछ शीक चाक चलता रहा लेकिन सिर्फ इतना ही तो हुआ कि उसने जो प्रस्ताओ पारित किया तो पारित करने की जो सरकार थी उनके लोगों को पता था कि ये प्रस्ताओ पारित किया इससे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला लोग हमारे सत्ता में बैठे हुए है इसलिए प्रस्ताओ पारित किया इन्होंने डायरेट पारित कर दिया तो जो आज की घटना है और 1994 की घटना है सिर्फ घटना एक ही है लेकिन फर्क इतना है कि तब उनके प्रॉक्सी सत्ता में थे तब वो लोग सत्ता में थे जो पाकिस्तान अपने आदमी को भेजते हैं मोदी हटाने के लिए आप हमारी मदद कीजिए जो पाकिस्तान के यहां हिंदुस्तान के अंदर 500 से जादा पाकिस्तान बन चुके हैं जिनकी जड़ें बहुत गहरी हैं उन लोगों को तब तकलीफ नहीं थी उनको आज तकलीफ हो रही है क्योंकि सत्ता में जो बैठा हुआ है वो जो कह रहा है वो ही कर रहा है लहाजा जब इस डिबेट को आगे बढ़ाया गया और उन्होंने कहा कि क्या हम पाकिस्तान उकूपाइड कश्मीर को भी हम लेंगे क्योंकि वो भी हमारा हिस्सा है तो खल बली इसलिए है कि यह प्रस्ताव बगर पारित करें यह भी भी कर सकता है तो सत्ता का बदलाव होना सिर्फ किसी दल का हट जाना यह नहीं होता अब मैंने यह मैं उसमें मेरा इतना ही एडिशन है कि आपको कुछ नहीं करना है भारत की संसद में अगर कोई प्रस्ताव पारित होता है तो वो सरकार से बड़ा होता है वो संसद की प्रपर्टी होती है वो किसी पार्टी की प्रपर्टी नहीं होती है आपको सिर्फ इतने ही कहिए कि जो हमारे पूरवज महान कॉंग्रेस के लीडर करके गए हैं हमें सिर्फ उसको पूरा करना है तो ना कुछ लोग रो पाएंगे ना हस पाएंगे तो ये जो बात आई है उसी बहस में किसी ने इसका जिक्र किया कि ऐसा ऐसा हुआ है तो सतर साल से जिस आतंको आपके घर में हो रहा था मरने वाला भी आपका था मारने वाला भी आपका था जमीन भी आपकी थी एक मूव से वो लड़ाई शिफ्ट हो गई ये कई और उस लड़ाई के शिफ्ट हो जाने से जो बॉकलाट है उस बॉकलाट ने क्या किया है कि जिस इसलाम के नाम पे आपने एक पूरा उम्मा खड़ी की थी कि हर मुसल्मान का पहला फर्ज है कि वो अपने मुसल्मान भाई के लिए चिंता करे हर मुसलमान मुलक का पहला अधिकार है कि वो अपने मुसलमान मुलक के लिए साथ खड़ा हो इस आदमी ने प्लात पैदा कर दिए है यहां यह नहीं किया है यहां वाले तो बिचारे बेरोज़़़ार हो गए है वहां भी उसने ऐसे कर दिए है कि पड़ोसी मुलका इसलामिक रिपब्लिक आफ पाकिस्तान का प्रधान मंत्री टेलिवीजिन पे बिचारा कह रहा है कि हमारी जो पूरी उम्मा थी यानि मुस्लिम ब्रेदर हुड था इस तिजारती ने उनको ऐसा फसाया है कि सब प्रॉफिट लॉज के चकर में इसलाम को छोड़ो के इसके साथ खड़े हो गए है और हमारी मदद नहीं कर रहे है ये चिंता उसमें सताई जा रही है बिचारे को और और तो और जो आदमी मुसल्मानों का कातिल बताया जा रहा था जो एंटी मुसल्मान बताया जा रहा था जिसको वीजा देने के लिए कुछ लोग मने करने गए थे कि इसको वीजा मत देना वो आदमी पीछे पीछे उनका राश्टपती पीजा लेके भाग रहा है तो जब आप ताकत से कुछी चीज़ को पबलिक के सामने रखते हैं दुनिया के सामने रखते हैं और ताकत कभी भी ऐसा नहीं होता कि बंदूख में होती है ताकत आपके शब्दों में भी होती है ताकत आप किस बात को सोचते हैं कैसे करते हैं बिना एक गोली चलाए सत्तर साल से इसलामिक जिहाद को कश्मीर में समाप्त कर दिया कोई कहेगा हम बड़ा गुनगान गाते हैं दो अक्टूबर है बहुत गुनगान गाते हैं लेकिन उनके अहिंसा के खानून होने के बावजूद भी 21 लाख लोग मारे गए भारत के विवाजन में और हम यही गीत गा रहे हैं बिना खरक बिना ताल दे दी तुमने आजादी साबर मती के लाल जरने क्या कहानी कर रहे हैं अगर नौन वाइलन्स किसी को सीखना है तो जम्मू कश्मीर की गटना से सीखें इसे कहते हैं सही मायने में नौन वाइलन्स लेहाजा आज आपका घर ठीक हो गया है पड़ोसी को चिंता उस मुलकी है जो उनसे बचने वाला नहीं है क्यों कि हमने तो अपने जनगन के साथ भी कंप्रोमाइस कर लिया है जनगन में खूब जोड़ जोड़ से गाते हैं सिंद का नाम लेते हैं सिंद आपके पास नहीं है क्योंकि सिंद नहीं है तो इसलिए आपको वो इतिहास भी नहीं पता जिस आप इतिहास पे आपको गर्व होना चाहिए था और जो बौने आप से सवाल करते हैं चोराओं पे गलियों पे उनको आप मजबूती से जवाब देते आपने नहीं किया जो काम हमारे बुजर्कों का था बड़ों का था उन्होंने इमानदारी से नहीं किया उन्होंने सिर्फ ये कहा बेटा इधर जगड़ा हो रहा है तो तुम इधर से जाओ इधर हो रहा है तो तुम इधर से जाओ अब सब जगे हो रहा है तो तुम अमरेका चले जाओ हमने उनको लडाई लड़ने के लिए तैयार नहीं किया सच्चाई से रूबरू नहीं होने दिया हमने जब तक आप किसी चीज से जूजेंगे नहीं चाहे वो ठंड हो, गर्मी हो, बरसाथ हो तब तक आपकी रजिस्टेंस पावर नहीं भड़ती है हमने इस देश की रजिस्टेंस को समाप्त कर दिया है अवाइड करने के लिए, इसको अवाइड करो क्या फर्त पड़ता है, हो जाने दो, यहीं तो आए है पहले पांच करोड़ते हैं, ठीक है, क्या फर्त पड़ रहा है अब वो इस दित्या आ गई है कि हमारे पास भागने का कोई रास्ता नहीं है इसलिए आप अब लड़ने है